नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Unacademy UPPSC लाइव में। और बड़े दिनों के बाद कुछ न्यूज़ पर आ, मैं खबर दे रहा हूं और ये बड़ा ही आ, संगीन मामला था और इस पर जो है मैं शुभकामनाएं देना चाहूँगा जो भी आ, लोग इसके लिए इतना तत्पर होकर के, दो तीन लोगों के नाम आ रहे हैं, अखंड प्रताप सिंह, आलोक सिंह और अनुराग सर जो है, जो लॉयर थे, इन लोगों ने काफ़ी अच्छा काम किया है। और इस पर हम देखेंगे कि ये हाई कोर्ट का प्रयागराज जो है आपका Allahabad high court UPPCS 2018 को लेकर के बहुत सारी समस्याएं थी, आप लोगों ने देखा स्केलिंग हुई है नहीं हुई है, इस पर भी बहुत सारा मंथन था। उसके साथ साथ जो है 2019, 2000 ये बीस और 2016 की समीक्षा अधिकारी परीक्षाएं एक साथ इन्होंने कंप्लीट भी कर दी हैं और सब में बेसिस जो क्या था। अब अब देखेंगे हम इसमें ये सारे मामले हैं दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है, इस पर हम लोग आप लोग अपने विचार ज़रूर रखिएगा। और क्या हो सकता है, क्या कैंसिल होगा अंतिम रिजल्ट? तो अभी तो देखिए हाई कोर्ट है और इसमें संभावनाएं अभी भी आगे बढ़ेंगी। क्या कैंसिल होगा आपका आर ओ आर ओ दो हज़ार सोलह है ये, ठीक है, ये ध्यान रखना है, 2018 नहीं 2016, सॉरी फॉर दिस। दोस्तों इन पर पूरी हम जानकारी लिखेंगे, बहुत कम देखेंगे। और समाचार पत्रों में और रिट पिटीशन जो हुई है उसके लिए हाई कोर्ट का डिसीजन जो है अभी रिज़र्व कर लिया गया है और रिज़र्व के बाद जो है डेट तो नहीं पता चलती है, माना जा रहा है कि तेईस को न्यूज़पेपर आदि में ट्वेंटी थर्ड को ये डिसीजन फाइनल आ जाएगा, जहाँ तक कोर्ट ने बताया है। तो इसकी पूरी जानकारी लेंगे, बने रहिए मेरे साथ अंत तक वीडियो के। दोस्तों उससे पहले हम लोग देखेंगे कि अगर आप Unacademy पर सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं या फ्री क्लासेस करना चाहते हैं, फ्री क्लासेस के लिए आप Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करिए, गेट स्टार्टेड में जाइए, मैं अपना कॉन्टैक्ट डिटेल डालिए, UPPSC UPSSC में जाइए और मेरा जो है नाम Dhananjay Singh है, आप मुझे फॉलो कर लीजिए, अभियान लाइव कोड यूज़ करके ढेर सारे कोर्सेज कर सकते हैं। यूट्यूब पर मेरी नौ बजे और ग्यारह बजे सुबह में क्लासेस होती हैं और ग्यारह पैंतालीस पर यहाँ पर हमारी फ्री क्लास चल रही है पॉलिटी की, वो आप कर सकते हैं। हमारे ढेर सारे टेस्ट सीरीज़ हैं, बहुत सारे फ़ायदे आपको होते हैं Unacademy ज्वाइन करने के, वो सारी बातें हैं। जैसे फिलोसफी ऑप्शनल भी मैं कराता हूँ, बैच कोर्सेज में अभी करंट अफेयर्स पॉलिटी का मेरा बैच चल रहा है, इस सभी के सब्सक्रिप्शन एक साथ आप ले सकते हैं, मात्र एक ही सब्सक्रिप्शन है, आप समझ सकते हैं। UPPSC pre plus mains plus interview plus essay writing पूरी कंप्लीट प्लस हिंदी प्लस प्री का टेस्ट सीरीज प्लस मेंस का test series plus answer writing sessions जो होते हैं वो सभी जो आप दो लाख से अधिक में पाएंगे मार्केट में, वो सिर्फ आपको पचहत्तर सौ साठ में मिल रहा है। कैसे मिलेगा दोस्तों, कैसे सब्सक्रिप्शन लेना है? चौबीस महीने के सब्सक्रिप्शन पर अभी आपका चार महीने का सब्सक्रिप्शन फ्री मिल रहा है और चौरासी सौ इसकी फ़ीस है। अगर आप अभियान लाइव कोड यूज़ करते हैं तो आपको मात्र पचहत्तर सौ साठ रुपये देने होते हैं और एक साल की फ़ीस तिरसठ सौ है। तो ये रही पूरी जानकारी दोस्तों। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। आइए मुद्दे पर आते हैं। मुद्दे पर दोस्तों हम देखेंगे कि यहाँ पर कोर्ट नंबर थर्टी थ्री में ये पिटीशन हुई थी, चौदह सितंबर को ये सुनवाई कंप्लीट हुई, ठीक है, और इस डिसीजन को रिजर्व रख दिया गया है। रिजर्व यानी कि अब ये फाइनल डिसीजन ही आने वाला है और ये हाई कोर्ट इलाहाबाद का है, यानी कि इसके बाद सुप्रीम कोर्ट ही बचता है। लेकिन इसमें आप देखेंगे अखंड प्रताप सिंह जो है ये पिटिशनर हैं और इन्हीं लोगों पर आप देखेंगे अनुराग त्रिपाठी, अतुल कुमार पांडे, संजय मौर्य, ये काउंसिल पिटिशनर हैं और सत्येंद्र त्रिपाठी। साथ ही साथ आप देखेंगे हेड जो है ऑनरेबल अश्वनी कुमार मिश्रा जी जो थे यहाँ पर। तो ये सारे नाम दिए गए हैं। इन्होंने ये जो अखंड प्रताप सिंह हैं और इनकी टीम ने बहुत ही शानदार काम किया है और आयोग को ये मजबूर किया कि आयोग ने माना है कि स्केलिंग हुई नहीं है। तो ये बड़ा एक सवाल है कि अगर स्केलिंग नहीं हुई है तो ये विज्ञप्ति के साथ छेड़छाड़ है। विज्ञापन के साथ छेड़छाड़ आयोग नहीं कर सकता। और आयोग के बताने का, जहाँ तक मैं सुनी सुनाई न्यूज़ बता रहा हूँ कि आयोग ने अपनी एक मीटिंग बुला करके, एक मीटिंग रख करके अपने जो है इसमें विज्ञप्ति में चेंज किया था और इसके आधार पर आप देख सकते हैं कि कई परीक्षाएं खतरे में आ सकती हैं अगर डिसीजन जो है हमारे आ, आ, समर्थन में रहता है, यानी कि आयोग के विरुद्ध रहता है। तो दो हज़ार अट्ठारह पीसीएस का मामला है, उसके बाद दो हज़ार उन्नीस भी हुआ है, उसमें भी हुई है नहीं हुई है भगवान जाने, वो लोग बताएंगे। दो हज़ार बीस में भी नहीं हुई है, तीनों ही परीक्षाओं में नहीं माना जाना है। दो हज़ार सोलह की समीक्षा अधिकारी के बारे में बार बार प्रश्न हो रहा है कि क्या ये भी अभी इसकी इन लोगों की ज्वाइनिंग नहीं हुई है। दो हज़ार बीस के एसडीएम की ज्वाइनिंग न करा करके आप देख रहे हैं सीडीपीओ की ज्वाइनिंग करा दी गई है, तो सीडीपीओ की ज्वाइनिंग हो चुकी है। दो हज़ार सोलह समीक्षा अधिकारी की अभी ज्वाइनिंग नहीं हुई है। अब देखिए विज्ञप्ति में यहाँ भी बड़ा चेंजेस हुआ है, नेगेटिव मार्किंग नहीं थी, नेगेटिव मार्किंग कराया गया, इवन मेंस में भी कराया गया। तो ये सारी समस्याएं को देखते हुए क्या ये परीक्षाएं कैंसिल होंगी, ये आपको तेईस को पता चलेगा। दोस्तों समाचार पत्रों ने इसको बहुत सीरियसली नहीं लिया है। अब देखिए सरकारें जो भी होंगी अपनी कमियां छुपाती हैं, चाहे पिछली सरकार हो चाहे वर्तमान सरकार हो। तो ये एनबीटी में निकला है, आप समझ रहे हैं कि अमर उजाला आदि जो है इसको बहुत अच्छे से नहीं और बहुत कॉर्नर में निकला है ये। पीसीएस मुख्य परीक्षा दो हज़ार अट्ठारह में स्केलिंग लागू किए बिना परीक्षा परिणाम जारी करने के खिलाफ दाखिल याचिका पर आयोग व याचिकाकर्ताओं की ओर से बहस पूरी हो गई है। कोर्ट ने इस मामले का आदेश जो है तेईस सितंबर की तारीख नियत की है, इसे आदेश सुनाएगी। अखंड प्रताप सिंह की याचिका पर न्यायमूर्ति अश्विनी कुमार मिश्र ने सुनाई सुनवाई की। याचीगण का कहना है कि पीसीएस 2018 की मुख्य परीक्षा में स्केलिंग नहीं लागू की गई, इसके बिना ही परीक्षा परिणाम जारी कर दिया गया। याचिका में परिणाम रद्द कर स्केलिंग लागू करने के लिए नए सिरे से परिणाम घोषित करने की मांग की गई है। तो अगर ये कार्रवाई जो है 2019 में भी नहीं हुई होगी स्केलिंग की, 2020 में भी नहीं होगी, और सोचिए कि इसके साथ मॉडरेशन भी होता था, पता नहीं मॉडरेशन भी हुआ है कि नहीं हुआ है। तो इससे साइंस वालों को फ़ायदा होगा, आर्ट्स वालों को बहुत नुकसान होगा। तो ये सारी जानकारी थी दोस्तों। आप तेईस का वेट करिए, तेईस को पूरा डिसीजन आ जाएगा और मेरे हिसाब से ये परीक्षा जो है कैंसिल हो सकती है, ये मेरा एक अनुमान है। आप सभी लोग अपने विचार जरूर प्रस्तुत करिएगा। मिलते हैं हम लोग अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए।